साउच सिनेमा की सुपर हिट फिल्म बाहु बली में काम करने वाली सभी अक्टरस को आज दुनिया भर में एक नई पहचान मिली है। इस फिल्म के हिट होने के बाद से ही फिल्म में काम करने वाले सभी अक्टरस की फीस भी काफी बढ़ गई है। और इनही में से एक अक्टर्स रम्या कुष्णन भी है। रम्या ने बाहु बली एक और बाहु बली दो, दोनों में ही फिल्मों में एहम भूमे का निभाई है। फिल्म में शिवगामी देवी के रूप में नजर आई रम्या के केडार को दर्शको द्वारा काफी पसंद किया गया था। जिसके बाद रिपोर्टर्स के मुताबिक रम्या ने अपनी फीस भी भढ़ा दी है। साउथ की टॉप अक्ट्रिस में शामिल रम्या अपनी फिल्मों के लिए साउथ अक्ट्रिस तमना भाटिया और राकुल प्रीत से भी जादा फीस ले रही है। एक entertainment website की खबर के मुताबिक रम्या इन दिनों तिल्गू फिल्म सेलाज रेड़ी अलुद्दू में काम कर रही है। और वह एक दिन की शूटिंग के लिए 6 लाक रुपे चार्ज कर रही है। वह इस फिल्म के लिए 25 दिन शूटिंग करने वाली है। और इस तरह देखा जाये तो वह 25 दिन के लिए 1.50 करोड चार्ज कर रही है। उनके द्वारा ली जा रही फीस साउथ की टॉप अक्ट्रिस से भी जादा है। एक्ट्रिस के मुताबिक साउथ एक्ट्रिस तमना भाटिया एक फिल्म के लिए 65 लाक तक की फीस लेती है। वहीं एक्ट्रिस राकुल प्रीत एक फिल्म के लिए 1 करोड तक चार्ज करती है।